Hello everyone, welcome to Medic Mate. So आज का हमारा टॉपिक है stroke. तो stroke हमारे पास क्या है, इसकी डिफिनीशन हमारे पास है। Stroke is a focal neurological deficit. Focal mean focal, ठीक है, एक साइड पे स्पेसिफिक न्यूरो डेफिसिट, और वो हमारे पास किसी भी characterize due to a vascular lesion, हमारे पास किसी वेसल की लीजन की वजह से, ब्लॉकेज की वजह से एक brain के स्पेसिफिक एरिया को जब ब्लड सप्लाई नहीं मिलती तो उसकी वजह से हमारे पास उस स्पेसिफिक फोकल एरिया के न्यूरो डेफिसिट्स जो symptoms है वो शो होते हैं, इसको कहते हैं stroke. यूजुअली हमारे पास stroke जो है ये हमारे पास इसकी ऑनसेट रैपिड होती है और बाय डिफिनीशन 24 आवर से ज़्यादा के जो ड्यूरेशन है वो आपके पास होता है stroke का। कॉमनली आपके पास stroke की जो प्रेजेंटेशन है वो आपके पास वीकनेस होती है, ठीक है। अब ये वीकनेस आपके पास आइदर परमानेंट भी हो सकती है या ट्रांजिएंट भी हो सकती है, depending upon the type of stroke. और वो आपके पास जो वीकनेस है वो आपके पास लिम्स का होगा, अपर लिम्ब और लोअर लिम्ब, वन साइड, मेनली आपके पास एक ही साइड का होता है क्योंकि आपके पास हमेशा blood supply of one side जो है वो इफेक्ट होती है। इसमें आपके पास वीकनेस होगा। इसके अलावा एसोसिएटेड और क्या क्या है वो आपके पास है लॉस और डिस्टर्बेंस ऑफ स्पीच भी हो सकता है जब आपके पास ब्रोकाज एरिया जो डोमिनेंट सेरेब्रल हेमिस्फीयर है वो इफेक्ट हो। सो आपके पास ये है stroke का general introduction. Stroke is classified into transient ischemic attack, ये आपके पास है first one transient ischemic attack, और ये आपके पास है इसका जो ड्यूरेशन है वो है आपके पास less than less than twenty four hours. ये आपके पास है transient ischemic attack, ठीक है, ये आपके पास पहला टाइप है stroke का। सेकंड आपके पास है ischemic stroke. Ischemic stroke जो है इसकी आपके पास जो टाइम है वो आपके पास more than twenty four hours, greater than twenty four hours होता है। और आपके पास जितने भी strokes होते हैं brain में उनमें 80 टू 85 परसेंट आपके पास ischemic stroke होता है। और नेक्स्ट आपके पास hemorrhagic stroke, 15 to 20 percent आपके पास होता है hemorrhagic stroke. Hemorrhagic stroke को हमने डिटेल से सेपरेटली एक एक stroke को हमने डिटेल से एक्सप्लेन किया है, आप वो वहाँ से देख सकते हैं। और इस टॉपिक के, इस लेक्चर के stroke के डिफरेंट पार्ट्स में हम stroke की जनरल Introduction करेंगे, उसके बाद transient ischemic attack detail से करेंगे, और फिर उसके बाद ischemic stroke जो सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट है उसको हम डिटेल से करेंगे, इसके causes, clinical features, diagnosis, treatment, सारा कुछ। नेक्स्ट है हमारे पास risk factors of stroke. Risk factor जो है बहुत सारे हैं, इसमें एज जो हमारे पास, ये आपके पास जो risk factors है इस साइड पर, ये आपके पास वो risk फैक्टर है जो हमारे पास नॉन मॉडिफाइबल्स है। उनमें हमारे पास एज, जेंडर, हेरिडिटरी और आपके पास प्रीवियस एनी वैस्कुलर इवेंट जो है, for example myocardial infarction, stroke या कोई पेरिफेरल एम्बोलिज्म हो सकते हैं, तो उसकी वजह से आपके पास जो stroke की करेक्टराइज हो सकते हैं। और ये इस साइड पर जो आपके पास है, ये आपके पास जो risk फैक्टर है आपके पास मॉडिफाइबल है। Hypertension, cigarette smoking, cigarette smoking आप छोड़ दे तो आपको शायद stroke की जो symptoms है जो उसकी अकरेंस है वो आपके पास कम हो जाए। हाइपरलिपिडीमिया, जब आपके पास वेसल्स में ब्लॉकेज होती है तो क्यों होती है? क्योंकि आपके पास हाई लिपिड्स होते हैं। अगर आप उसको कंट्रोल करो तो आपके पास में भी stroke के चांसेस कम हो जाए। Increase alcohol intake, diabetes mellitus, heart failure और आर्टीरियल फिब्रिलेशन। तो ये जो आपके पास risk factor ये आपके पास मॉडिफाइबल्स है और ये आपके पास है नॉन मॉडिफाइबल्स और ये है आपके पास मॉडिफाइबल्स। सो ये है आपके पास risk factors. अब नेक्स्ट आपके पास stroke को समझने के लिए सबसे पहले आपको जो brain की Vascular Anatomy है उसको डिटेल से आना चाहिए आपको, ये सबसे इम्पोर्टेंट है। जब आपको brain के वेसल्स आएंगे तो उसके बाद आप stroke को, उसके जो symptoms है आपको आपको सी ईजीली मैनीफाई करते हैं। नीचे से आते हैं, सबसे पहले नीचे आपके पास क्या होता है, आपके आर्टरीज़ में आते हैं। यहाँ से आपके पास वेस्टिबुलर आर्टरी, वेस्टिबुलर आर्टरी, यहाँ पर आपके पास वेस्टिबुलर आर्टरी जब ऊपर आती है, ये आपके पास एक वेस्टिबुलर आर्टरी आपके पास दूसरे वेस्टिबुलर आर्टरी है। अपर मेडुला में ये आपके पास बन जाते हैं बेसिलर आर्टरी। तो ये है आपके पास बेसिलर आर्टरी और ये बेसिलर आर्टरी की लोकेशन आपके पास अपर मेडुला, पोन्स और साथ में आपके पास मिड brain होता है। बेसिलर आर्टरी जब ऊपर आती है at the top of the brain, आपके पास मिड brain, यहाँ पर आपके पास वो दो पार्ट्स में बाइफर्केट होते हैं और वो है आपके पास पोस्टीरियर सेरेब्रल आर्टरी या पाइका। और यहाँ पर आपके पास ये वाला जो आर्टरी है ये आपके पास है आपके पास हार्ट से कॉमन carotid आर्टरी आती है, फिर वो आपके पास बाइफर्केट होती है इंटरनल और एक्सटर्नल में। वो जो इंटरनल carotid आर्टरी है ये आपके पास है वो इंटरनल carotid आर्टरी। जब ये ऊपर पहुंच जाती है तो यहाँ पर ये तीन डिवाइड्स डिवीजन करते हैं। एक है आपके पास इसकी anterior cerebral artery, दूसरा आपके पास है इसका मिडल सेरेब्रल आर्टरी, ठीक है, और यहाँ पर थर्ड नहीं दिया गया, ये जो आपके पास छोटी सी आर्टरी है ये है आपके पास इसका जो नेक्स्ट पार्ट है वो है आपके पास ऑप्थेल्मिक आर्टरी। तो ये है आपके पास इंटरनल carotid आर्टरी के तीन डिवीजन। फिर आपके पास है यहाँ पर अब ये जो वेसल्स है इंटीरियर circulation और पोस्टीरियर circulation ये आपस में एनास्टोमोस करते हैं, यहाँ पर एक दूसरे के साथ कनेक्शन करते हैं। तो एक आपके पास जो दो anterior cerebral artery, इन दोनों के दरमियान जो कनेक्शन वाले आर्टरी ये है आपके पास anterior कम्युनिकेटिंग आर्टरी, और आपके पास जो पोस्टीरियर सेरेब्रल आर्टरीज है वो आपके पास कम्युनिकेट करते हैं through posterior communicating artery. So ये है आपके पास जितने भी मेजर ब्लड वेसल्स या blood supply vascular anatomy of the brain है। और ये जो आपके पास सर्कल बना हुआ है इसको कहते हैं सर्कल ऑफ विलिस। तो ये आपके पास इंपॉर्टेंट है। ये है आपके पास Vascular Anatomy. यहाँ पर आपके पास वर्टिब्रल आर्टरी आती है, फिर आपके पास वो बेसिलर आर्टरी बनती है। अब इसकी brain में लोकेशन देखो, सो आपके पास वर्टिब्रल आर्टरी आती है, यहाँ पर है आपका मेडुला ऑब्लंगाटा। अपर मेडुला में आपके पास बन जाता है बेसिलर आर्टरी, और बेसिलर आर्टरी आपके पास किस किस एरिया को सप्लाई करती है, ये आपके पास है पॉन्स, मिड ब्रेन, और आपके पास पोस्टीरियर साइड पर ये है आपके पास सेरेबेलम, उसको भी सप्लाई करता है। फिर आपके पास यहाँ पर इससे बन जाता है पोस्टीरियर सेरेब्रल आर्टरी पीसीए, और वो आपके पास जो आपका ऑक्सीपिटल लोब है ब्रेन का उसको सप्लाई करता है। फिर आपके पास है यहाँ पर ये है आपके पास पोस्टीरियर कम्युनिकेटिंग आर्टरी, ये है आपके पास इंटीरियर इंटरनल carotid आर्टरी, और फिर उससे बनते हैं middle cerebral artery, anterior cerebral artery, और ये जो छोटा सा जा रहा है ये है आपके पास ऑप्थेल्मिक आर्टरी। और इसको देख के आपके पास ब्रेन की जितनी भी सप्लाई होती है वो आपके पास इस एनाटॉमी के बेस पे होती है। जो आर्टरीज अभी हमने पढ़ ली है उसका ब्रेन में जो एरिया है उसको किस तरह सप्लाई करते हैं, ये हमारे पास है ब्रेन का मीडियल व्यू। लेट सपोज ये है हमारे पास एक ब्रेन, ठीक है, सेरेब्रल हेमिस्फेयर है और इसको दरमियान में कट किया गया है, ठीक है, बिल्कुल सेंटर में। तो ये आपके पास है मीडियल व्यू, यह वाला एरिया, ठीक है, इस ये है आपके पास मीडियल व्यू अगर इस साइड से देखें, और ये आपके पास अगर आप इसको इस साइड से देखें तो ये आपके पास है लेटरल व्यू। तो ये लेटरल व्यू है और ये आपके पास है मीडियल व्यू। तो इसमें आपको ब्रेन के जो एरियाज है उसको किस तरह सप्लाई करते हैं। आपके पास है इंटीरियर सेरेब्रल आर्टरी जो येलो वाले एरिया, ये ब्रेन के आपके पास जो सबसे इंटीरियर जो आपका मीडियल पोर्शन है इसको सप्लाई करते हैं। यहाँ पर देखें लेटरल व्यू में ये वाला एरिया जो है आपके पास इंटीरियर सेरेब्रल आर्टरी या ए सी ए सप्लाई करता है। अगर मीडियल व्यू में देखो तो मीडियली, क्योंकि मीडियल साइड पर जितना भी circulation है एंटीरियर और दरमियान में जो एरिया है वो सारा ये सप्लाई करता है। नेक्स्ट है आपके पास middle cerebral artery. Middle cerebral artery आपके पास मोस्टली जो लेटरल पोर्शन है ब्रेन का वो सप्लाई करते हैं। अगर यहाँ पर देखें तो यहाँ से लेकर आपके पास ये वाला जो एरिया है ये आपके पास सप्लाई करता है मिडिल सेरेब्रल आर्टरी। और यहाँ पर देखो थोड़ा सा नज़र आता है, ये क्यों नज़र आता है मीडियल व्यू में, क्योंकि वो ज़्यादातर लेटरल व्यू को सप्लाई करता है। और नेक्स्ट आपके पास posterior cerebral artery, posterior cerebral artery lateral view में देखें तो आपके पास जो लेट जो पोस्टीरियर साइड पर जितना भी circulation है उन सबको सप्लाई करता है। और अगर यहाँ पर डायग्रामेटिकली तो आपके पास यहाँ पर जो पोस्टीरियर है उसको सप्लाई करते हैं। और यहाँ से आप जितने भी अगर आपके पास stroke होगा तो उसमें जो अगर मेजर आर्टरीज इन्वॉल्व होंगे तो आपके पास symptoms बिल्कुल उसके अकॉर्डिंग होंगे। अगर आपके पास है इंटीरियर सेरेब्रल आर्टरी तो यहाँ पर आपके पास इंटीरियर सेरेब्रल आर्टरी क्या क्या सप्लाई करता है, वो है आपके पास लोअर लिम्ब और साथ में आपका यूरिनरी सिस्टम। तो आपके पास अगर इसमें कोई भी मसला होगा तो आपके पास लोअर लिम्ब की वीकनेस होगी प्लस यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस। अगर मिडिल सेरेब्रल आर्टरी है तो लोअर लिम्ब को छोड़ के आपके पास जितना भी एरिया है वो आपके पास मिडिल सेरेब्रल आर्टरी सप्लाई करता है, तो आपके पास symptoms उसके वो होंगे। अगर पोस्टीरियर सेरेब्रल आर्टरी सप्लाई हो, इफेक्ट होंगी तो आपके पास यहाँ पर ऑक्सीपिटल लोब है और ऑक्सीपिटल आपके पास क्या है, विजुअल लोब है। तो विजुअल आपके पास यहाँ पर प्रॉब्लम होगी फिर विजन के अगर पोस्टीरियर सेरेब्रल आर्टरी इफेक्ट होंगी।
सो ये था आपके पास general introduction about the stroke. I hope आपको इसमें कोई भी मसला नहीं होगा। और नेक्स्ट जो इसके फर्दर जो पार्ट्स है उसमें हम सबसे पहले transient ischemic attack को डिटेल से एक्सप्लेन करेंगे और उसके बाद लास्ट जो पार्ट है उसमें हम ischemic stroke को डिटेल से करेंगे और hemorrhagic stroke हमने ऑलरेडी उस पर अपना सीरीज़ ऑफ लेक्चर्स रिकॉर्ड किए हुए हैं, तो आप वहाँ से वो देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और साथ में अपने फ्रेंड के साथ लाजमी शेयर करें ताकि सबको फ़ायदा हो। उम्मीद है इंशाल्लाह आप सबको इसमें कोई भी मसला नहीं, नहीं होगा और इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।